पन्नगे च सुरेंद्रे च कौशिके पाद संस्पृशि निर्विशेष मनस्काय श्री वीरस्वामिने नमः। आरहत वांग्मय के प्रतिष्ठित आगम दसवें आलियम में कहा गया है, इह लोग पारत्त हियम जेणम गच्छई सोग्गइम बहुसुयम पज्जुवा सेज्जा पुच्छेज्जठ विणिच्छयम। आदमी के मन में यह प्रश्न है कि मेरा हित हो, इहलोक हित भी हो, परलोक हित भी हो, और मैं सद्गति को प्राप्त करूं, उसके लिए मुझे क्या करना चाहिए? शास्त्रकार ने कहा कि बहुश्रुत की उपासना करो, ज्ञानी संतों की सेवा करो, पर्युपासना करो और उनसे अर्थ विनिश्चय के बारे में पूछो। वे जो फिर मार्गदर्शन दें, उस सम्यक मार्गदर्शन के अनुसार तुम चलो। संतों की उपासना का बड़ा महत्व है। आदमी 24 घंटे कभी किसी के साथ कभी किसी के साथ रहता है। कुछ क्षण भी महान आत्माओं के परिपार्श्व में व्यतीत होते हैं तो वे क्षण मानो धन्य हो जाते हैं। प्रसिद्ध दोहा है साधु संतों में, एक घड़ी आधी घड़ी आधी में पुण्य आध, तुलसी संगत साध की हरे कोटि अपराध। एक घड़ी का समय, एक में भी आधी घड़ी का समय, आधी में फिर आधी, यानी पाव घड़ी का समय भी संतों की उपासना में लगता है तो वह भी पाप हरण करने वाला हो सकता है।
और दोहाकार ने तो कह दिया, कोटि अपराध, करोड़ अपराधों को हरने वाला <clears throat> हरने वाला बन जाता है। इसका कारण है, कोई ऐसी बात ज्ञानी संतों से प्राप्त हो जाती है और वह बात जीवन में उतर जाती है, आदमी का जीवन साधनामय बन जाता है। और साधना जब जीवन में आ जाती है तो करोड़ क्या अरब क्या, कितने पाप दूर हो सकते हैं। इसलिए साधु संगत का बड़ा महत्व बताया गया। आत्मिक लाभ भी और साधु संगत से व्यावहारिक लाभ भी हो जाता है। एक महात्मा जी एक गांव में आए, उन्होंने कथा प्रवचन का क्रम शुरू किया। काफी लोग उसमें आने लग गए। एक दिन एक बच्चा आया आठ दस बरस का, बोला, महात्मा जी एक मेरी भावना है कि मेरी झोंपड़ी में आपके पगले हो जाएं। महात्मा जी ने पूछा, कितनी दूर है तुम्हारी झोंपड़ी? तो कहा, बाबा जी थोड़ी दूर तो है, आपका जो प्रवास स्थल है वहां से तो करीब एक कोस पड़ जाएगी और रास्ता भी रोड का नहीं है, कच्चे रास्ते से जाना होता है। तो महात्मा जी बोले, भाई कि एक कोस और कच्चे रास्ते से चलना मेरे अनुकूल नहीं पड़ेगा, क्योंकि धोरे हैं तो धोरों में चलना कठिन हो जाएगा, क्योंकि सत्तर पार उम्र का हूं, तो इस बात को तो तुम छोड़ दो। लड़का बोला, बाबूजी छोड़ूंगा तो नहीं बात को मैं, आज नहीं तो कल, कल नहीं परसों आपको कहता रहूंगा, कभी आपकी इच्छा हो जाएगी तो मैं तो धन्य हो जाऊंगा। वह बार बार कहता रहा। तो बाबा जी ने सोचा, अरे बच्चा है, बार बार कह भी रहा है, जहां तक हो सके बच्चे का मन रखना चाहिए। कहा, ठीक है बेटा, कल सुबह देखता हूं तुम्हारी झोंपड़ी की ओर चलते हैं। अगले दिन सवेरे बाबा जी चले। थोड़ा कष्ट तो पड़ा कच्चे रास्ते में, पर मनोबल था, चले और उसकी झोंपड़ी में पहुंच गए।
विश्राम के लिए एक कुर्सी पर बैठ गए और लड़के से बात करने लग गए। और क्या करते हो, काम धंधा क्या करते हो? थोड़ा पूछा तो लड़का जोर जोर से रोने लग गया। बाबा जी ने कहा, रे रोते क्यों, बात क्या है? बोला, बाबू जी मैं क्या बताऊं, इस गांव का सबसे दुखी आदमी मैं हूं। मेरे से ज्यादा दुखी आपको कोई नहीं मिलेगा इस गांव में। क्यों, इतना क्या दुख है? कि बाप जी मैं तीन महीने का था तब मेरी मां मर गई थी और पिताजी को तो मैंने आंख से देखा ही नहीं है, वो तो मेरे जन्म से पहले ही चले गए थे। कुछ वर्षों तक मेरे चाचा ने मुझे पाला पोसा, उन्होंने भी फिर छोड़ दिया कि अब मुझे पता नहीं, तुम जानो तुम्हारा काम जाने। मैं न तो पढ़ाई कर सका और अकेला रह गया, एक बच्चा भी हूँ, तो मैं तो कई बार भूखा सोता हूँ, खाने की भी पूरी व्यवस्था नहीं है। यूं कहते कहते वह और रोने लग गया। बाबा जी अच्छे साधक थे, ज्ञानी भी थे। उस बच्चे को ध्यान से देखा, उसके चेहरे को ध्यान से देखा तो लगा कि मेरा ज्ञान तो कहता है कि यह बच्चा तो बहुत धनवान होना चाहिए, यह अपने आप को गांव का सबसे दुखी और गरीब बता रहा है। मेरे ज्ञान के अनुसार तो यह तो गांव क्या कई नगरों में भी ऐसा धनवान मिलना मुश्किल है, ऐसा व्यक्ति लगता है। और यह कह रहा है कि मैं सबसे ज्यादा गरीब और दुखी हूं। अब बात में संगति कैसे बैठे? मेरा ज्ञान भी गलत नहीं होना चाहिए। तो बाबा जी ने इधर उधर देखा उसकी झोपड़ी में, फिर कहा, रे वो क्या पड़ा है? लड़का बोला, बाबूजी वह तो लोडा है, लोडे के रूप में काम आता है। क्या इधर लाओ। कि बाप जी यह तो मैं मिर्चियों को शिरडी पर बांटता हूँ, इसके द्वारा कहीं मांग तांग के रोटी ले आता हूँ, सूखी बासी रोटी मिल जाती है तो वो बाजार से वो लाल मिर्चियाँ कोई बाहर पड़ी होती है वो इकट्ठा करके ले आता हूँ, उनको ऐसे इससे बांट करके रोटी के लगा के रोटी गले उतार लेता हूँ।
बाबा जी ने कहा, रे यह कोई लोहे के रूप में काम आने की चीज थोड़ी है, यह तो पारसमणि है, पारसमणि है यह तो। तुम्हारे पास कोई लोहे की चीज है? लोहे की और तो कोई चीज नहीं, एक वो कांटा निकालने वाली चिंपड़ी पड़ी थी, का वो भी लाओ। उस चिंपड़ी को पारसमणि के लगाया और वह चिंपड़ी तो सोने की बन गई। अब लड़के को पता चला, रे मेरे पास तो धन का स्रोत है। बाजार गया, खूब लोहा लेकर के आया, सारा लोहा सोना बन गया। लड़का बोला, बाप जी आप भला पधारिया, आप पधारिया जने मने वो ज्ञान मिल गयो कि मारे खने पारसमणि है। संत बोले, यह तो सांसारिक बात है, पारसमणि तो सांसारिक बात है, तुम्हें धन मिल गया, मैं तो तुमको और ज्यादा बताने वाला हूं कि भीतर में जो आनंद का स्रोत है तुम उसको प्राप्त करो, वो मिलेगा त्याग संयम साधना से। बाबा जी ने त्याग संयम का उपदेश दिया। लड़के ने काफी त्याग नियम भी ले लिए और अपने जीवन को अच्छा बना लिया। तो, तो बाबा जी की संगत की लड़के ने संपर्क हुआ संतों का, तो व्यावहारिक समस्या भी उसकी समाप्त हो गई और आत्मा के कल्याण का रास्ता भी मिल गया। तो शास्त्रकार ने कहा कि बहुसुयम पज्जुआ सेज्जा, बहुश्रुत ज्ञानी संतों की पर्युपासना करनी चाहिए। भारत एक ऐसा देश है जहां जगह जगह साधु संत मिलते हैं। हालांकि साधु में साधना होनी चाहिए, मात्र वेश धारण करना कोई बड़ी बात नहीं है। वेश धारण तो छोटी बात है, साधु में त्याग होना चाहिए, साधना होनी चाहिए। साधु मोह माया से उपरत होना चाहिए। संस्कृत में कहा गया, कांता कांचन चक्रेशु भ्राम्यति भुवनत्रयम तासु तेषु विरक्तो यह द्वितीय परमेश्वर है। कांता और कांचन संसार में दो भ्रम पैदा किए गए हैं, एक तो औरत और एक पैसा। इसमें आदमी इन दोनों में उलझ जाता है, भ्रांत हो जाता है। पैसा और औरत, इन दोनों को जो त्याग दे, साधना में लग जाए, वह तो परमात्मा का मानो दूसरा रूप होता है। जो कांता और कांचन को छोड़ दे।
एक और श्लोक आता है संस्कृत साहित्य में, काव्य में, इसी से मिलता जुलता, बेधा द्वेधा भ्रमम चक्रे कांतासु कनके सूचे तासु तेस्वत्यनासक्त है साक्षात भर्गो नराकृति। कि विधाता ने ये दो भ्रम किए हैं, कांता औरतों में और धन पैसों में, धनों में, सोने आदि में। इनमें जो अनासक्त बन जाए तो वह साक्षात मानो मनुष्य के रूप में कोई परमात्मा विराजमान होता है। तो साधु में त्याग होना चाहिए। पांच महाव्रतों को धारण कर ले तो कांता का भी त्याग हो जाता है और कांचन का भी हो जाता है, और भी कई त्याग हो जाते हैं। ऐसे त्यागी और फिर साथ में ज्ञानी, त्यागी भी हो साथ में ज्ञान भी हो, तो त्यागी और ज्ञानी साधुओं की उपासना करने से जो मार्गदर्शन मिल जाता है वह अपने आप में बड़ा कल्याणकारी हो सकता है। कितने लोग प्रवचन सुनते हैं, यह भी बहुत अच्छा काम है। आधा घंटा, घंटा, डेढ़ घंटा साधु संतों का प्रवचन सुनना भी बहुत अच्छी बात है। कई लोग यह कह दें कि इतने लोग व्याख्यान में जाते तो हैं, उनमें क्या परिवर्तन आया, उनमें क्या बदलाव आया, क्या सकारात्मक परिवर्तन उनमें आया। मेरा सोचना है यह परिवर्तन की बात तो बाद की है। परिवर्तन तो आ जाए, किसी में न भी आए सकारात्मक परिवर्तन। पहली बात है कि एक डेढ़ घंटा साधु के पास रहा है, कम से कम एक डेढ़ घंटा तो वह पापों से बच गया। एक डेढ़ घंटा भी पापों से बच गया है तो वो भी अच्छी बात है। घर में होता, दुकान में होता, पता नहीं वो कोई पाप भी कर सकता था। साधु के पास बैठा है तो अठारह पापों में से कितने पापों से उसका एक घंटा डेढ़ घंटा सुरक्षित रह जाता है, बच जाता है। तो पहला लाभ यह है साधु संगति से कि पापों से बचाव होता है। दूसरा लाभ यह है कि साधु ज्ञान की बात बताता है तो सुनने वाले का ज्ञान बढ़ सकता है।
तीसरा लाभ यह है कि साधु संतों का व्याख्यान सलक्ष्य सुने तो सुनने वाला भी व्याख्यान दाता बन सकता है। अच्छे व्याख्यानी साधु का व्याख्यान सुने, ध्यान से सुने, ग्रहण करता रहे तो सुनने वाला भी अच्छा व्याख्यानी बन सकता है। हमारे बाल मुनि व्याख्यान, बाल योगी व्याख्यान सुने, सुनते सुनते कभी व्याख्यान देने वाले भी बन सकते हैं। हैं? कभी सुनते सुनते कभी बाल योगी व्याख्यान देने वाले भी बन सकते हैं। फिर ऐसे लोग सामने बैठे गीतिका सुनाए, ढाल सुनाए, व्याख्यान दे, तो ध्यान से सुने व्याख्यान को ग्रहण करने की क्षमता हो तो ग्रहण करते करते सुनने वाला भी व्याख्यान देने वाला बन सकता है। यानी इतनी क्षमता का विकास हो सकता है। तो यह भी लाभ है कि व्याख्यान देने की क्षमता का भी विकास साधु संतों के व्याख्यान श्रवण से हो सकता है। चौथा लाभ यह है, कई बार सुनते सुनते अपनी समस्या का, व्यक्तिगत समस्या का समाधान प्रवचन से मिल जाता है। पांचवा लाभ है कि संतों का व्याख्यान श्रवण करने से त्याग संयम की प्रेरणा प्राप्त हो जाती है, हो सकती है। जीवन में फिर त्याग संयम का भी विकास हो सकता है। तो प्रवचन सुनना कोई बेकार का काम नहीं है, बहुत अच्छा काम है। और दिन में घंटा डेढ़ घंटा इसमें लगता है तो बहुत अच्छा समय सफल बनता है, सार्थक होता है। पर सुनने वाला ध्यान से सुने और व्याख्यान देने वाला भी ध्यान से दे तो बहुत महत्वपूर्ण बात होती है। अब व्याख्यान देने वाला भी रात काटता रहे कि न कोई तैयारी की है न बात, ऐसे ही जाकर के बैठ गया और व्याख्यान शुरू कर दिया। कई कई तो इतने सिद्ध हस्त हो जाते होंगे कि कभी बैठे व्याख्यान दिया तो उनकी तो अलग बात है, इतनी सिद्ध हस्तता आ गई है व्याख्यान की। बाकी सामान्यतया तैयारी के साथ कोई व्याख्यान दे, उस व्याख्यान का अधिक महत्व हो जाता है। और सुनने वाला भी ध्यान से सुने। अब व्याख्यान में बैठ गए और बातें शुरू हो गई। हालांकि आजकल तो मैं देखता हूँ कि लोग बातें मेरे ख्याल से कम करते हैं। व्याख्यान में बातें, पुराने ज़माने में कोई ज़माना था कि वो व्याख्यान में शोरगुल बातें चलती थी।
परंतु इन वर्षों में मैंने देखा है, जहाँ तक मेरा आकलन है, कम से कम हमारे पास तो कि व्याख्यान के समय बातें बातें लगभग नहीं होती होंगी, लोग ध्यान से सुनते हैं। लोगों में भी कोई रुचि है सुनने की कि सुने सुने। मैं लूणकरणसर में था, दो रात्रियों से कितने लोग वहाँ व्याख्यान में आते थे, कितने जैन नॉन जैन कितने कितने लोग आते थे। कालू में था वहाँ भी कितने आते थे। तो कई जगह तो लोगों में बहुत रुचि है, वे भले धर्म से सनातनी क्यों न हो, पर वे व्याख्यान श्रवण के लिए आ जाते हैं। जैन हो सनातन हो, ये बातें गौण हो जाती हैं और साधु संतों का प्रवचन मिलता है, उसमें भी जब बड़े गुरुओं का आना हो तो तब और विशेष उल्लास की बात हो जाती है। सबके पास तो इतने लोग आए न भी आए, तो ये सुनने की उत्कंठा भी जो लोगों में है, वह भी अपने आप में अच्छी बात है कि अच्छी बातों को सुने, ज्ञान की बातों को सुने। हमारे कान मानो पवित्र हो जाते हैं ज्ञान की बातों को सुनने से। इन कानों में कितनी प्रकार की बातें पड़ती होंगी, थोड़ी अच्छी ज्ञान की बातें कानों में पड़ जाए तो एक आध्यात्मिक धार्मिक खुराक कानों को प्राप्त हो जाती है। तो बहुश्रुत अगर मिल जाए तो खास बात है, क्योंकि बहुश्रुत का मिलना भी ज़्यादा आसान बात नहीं है। जो अध्ययन किया हुआ हो, जाना हुआ हो, साधना की हुई हो, साधनामय जीवन हो, ऐसे संतों का व्याख्यान श्रवण अधिक लाभदायी हो सकता है। और संतों के वहाँ तो कोई भेद की बात नहीं होनी चाहिए, कोई आ जाए, मुसलमान आ जाओ, हिंदू संस्कृति वाला आ जाओ, जैन आ जाओ, कोई आ जाओ, संत कोई बंटे हुए नहीं, व्याख्यान भले कोई सुनो। गुरुदेव तुलसी का व्याख्यान होता था, कई बार परिषद में कितने प्रकार के लोग आते थे। परम पूज्य आचार्य महाप्रज्ञ जी का प्रवचन होता, कितने लोग लाभान्वित होते थे। तो संतों के द्वार तो खुले हैं। संतारा खुला है बारणा, संतारा खुला।
कद ही ल्यो कोई निहार, संतारा खुला है बा, खुद ही है द्वार पहरेदार, संतारा खुला। दरखतरी छाह और चांदरी चांदनी, दरखतरी छाह और चांदरी, सूरजरी धूप लेन कुण सी सीमा बनी, सूरजरी धूप लेन कुण सबरो समान अधिकार, संतारा खुला है, सबरो समान अधिकार, संतारा कद ही ल्यो कोई निहार, संतारा खुला, खुद ही है द्वार पहरेदार, संतारा खुला। दरखतरी छाह और चांदरी चांदनी, पेड़ की छाया है रास्ते में, उस पर किसका अधिकार है? भले मुसलमान बैठ जाओ, हिंदू बैठ जाओ, कोई बैठ जाओ, पशु भी बैठ जाओ, भले वहां भले आदमी बैठ जाओ, सबको वो छाया मिल सकती है सामान्यतया। चंद्रमा की चांदनी है तो चांदनी सबके लिए, कोई भी चांदनी का उपयोग करो, सबके लिए चांदनी है। सूरज की धूप है वो सबके लिए है, कोई भेदभाव नहीं कि अमुक के लिए है अमुक के लिए नहीं, बस धूप लेने वाला कोई भी आ जाओ ले लो। इसी प्रकार साधु का स्थान भी व्याख्यान श्रवण के लिए भले कोई आ जाओ, किसी को मनाही नहीं होनी चाहिए। जैसे छाया में, चांदनी में, सूर्य की धूप में कोई भेद नहीं, सबका अधिकार है। इसी प्रकार संतों की संगति करने का, व्याख्यान श्रवण का भी मैं तो सोचता हूँ सबका अधिकार रहना चाहिए। तो संतों से ज्ञान मिले और ज्ञान से प्रत्याख्यान त्याग की दिशा में आगे बढ़े आदमी, तो आत्मा का कल्याण हो सकता है। दाणान सेठम अभयपयाणं सच्चे सुया अणवज्जं वयन्ति तवेसु या उत्तम बम्भचेरं लोगुत्तमे समणे।
नाय पुत्र। मैंने मार्ग में देखा श्री डूंगरगढ़ के पारख परिवार के कितने लोग आ गए हैं। अपना अपना पैतृक गांव का बड़ा महत्व होता है और पैतृक गांव में फिर आचार्यों का आना हो जाए तो वो बहुत ही महत्वपूर्ण बात होती है। ऐसे तो तीस चालीस वर्षों में कभी आए अथवा नहीं आए होंगे, <laughs> आए नहीं। और आज एक निमित्त मिला तो पारख परिवार के कितने लोग आ गए हैं। तो श्री डूंगरगढ़ के अनेक पारख परिवार हैं, अनेक लोग हैं और सब में खूब अच्छी भावना, अच्छे संस्कार बने रहे।
पूज्य प्रवर ने डूंगरगढ़ के पारख परिवार का उल्लेख कराया और भाडेरा गांव उनका पैतृक गांव है। और अशोक मुनि गुरुदेव को निवेदन कर रहे थे लूणकरण सर में कि इस रास्ते से तेरापंथ के पहले आचार्य पधार रहे हैं, तो आज आचार्य प्रवर का यहाँ पादार्पण हुआ है। जतन जी पारख स्वागत गीत के साथ में अपनी बात की प्रस्तुति करें।
हम्म।